यास तो इस लेक्षर में आपन डिस्कूस करेंगे अल्टरनेट मेथड ओफ डायवडजेंस, मैथेमेटिकल, सेकंड यार, फिजिक्स, खीक है, अल्टरनेट मेथड ओफ डायवडजेंस, तो वैसे एक्चुल में इसका डेपरिजन आपको जो फोर्मुला वो करवा चुका एक डायग्राम बढ़ाया था, मैंने डायग्राम की थूरुष को मैं एक्स्प्रेंट कर चुका हूँ, लेकिन कई बार एक अलग परकार से क्यूसर पूछ लेता है, क्यूसर ये पूछ लेता है कि आपको ये पूरूप करना है, कि जो डायवर्जेंस है ए वेक्टर का वो ये पूरूप करना है, ये कही बार पूछ लेता है, तो वो उस मेत्रेट से सोल नहीं होता है, इसके लिए आपको अल्टरनेट मेत्रड वेकल्पिक वीधी यूज में लगाएने पड़ेगी, कौन से यूज में लेने पड़ेगी, वेकल्पिक वीधी, यदि आपको एक्ज एक्पेन करना है, लेकिन यदि डायरेक्ट ये पूछता है, तब आपको अल्टरनेट मेथी, मेत्रड यूज में लेना है, तो मैं लिख रहा हूँ, तो पिक अल्टरनेट मेत्रड ओफ डाइवर्जेंस, ठीक है, पिक वेकल्पिक वीधी, यदि आपने ये डायरेक्ट इवर्जेंस अच्छे प्रकार से पढ़ लिया, तो वो करल अपनीआप हो जाएगा, ठीक है, इसको अच्छे प्रकार से पढ़ना, ये लिख रहा हूँ में, करल की, सुरी, डायरेक्ट इवर्जेंस को हिंदे में बो इवर्जेंस की वेकल्पिक वीधी, आप देखो भाई, वेकल्पिक वीधी, इसका में एक कुछन में लिख देता हूँ भाई, आपको आईडिया रही भाई, एग्जामें क्या कुछन आना है, इस मेथड के उपर जो कुछन आता वो, Sadish Chetra, Sadish Chetra, Sadish Chetra, Capital A Vector के लिए, Sadish Chetra, Capital A Vector के लिए, सिद्ध कीजिये की for vector field capital A vector for vector field capital A vector prove that क्या prove करना है आपको prove करना है कि जो divergence of A vector होता है divergence of A vector यह होता है del dot A vector यह question exam में पूछ लेता है और काफी बार पूछा हुआ है जब अपन alternate method use में लेते नहीं है तब अपन यह question solo होता नहीं है और काफी बार अपन इसको ठोड़ देते हैं ठोड़ी में भी लेकिन जब दो-चार बार फूछ लिए तो उसके बाद इसको करवाने लग गए है ठीक है question कर लिया होगा अब इसको में रफ कर देता हूँ देख लेख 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 let एक वेक्टर फिल्ड माल लिए क्या e1 केप a1 e2 केप a2 plus e3 के a3 ठीक है अब इसका क्या लेंगे है अपन divergent तो अब लेंगे है अपन del dot a vector इसको अपन लेंगे है del a vector की value आपको given है e1 केप a1 plus e2 केप a2 plus e3 केप a3 ठीक है ठीक है अब देखो इसको मैं दे रहा हूँ यहाँ पर equation 1 क्या दे रहा हूँ इसको equation 1 अब देखो भई gradient का formula पर पढ़ चुके तो वो formula पर लिखेंगे हम जानते हैं कि हम जानते हैं कि अदिस फलन phi की परवंटा हम जानते हैं कि अदिस फलन phi की परवंटा we know that gradient of scalar function phi we know that gradient of scalar function phi क्या होता है यह होता del phi is equal e1 cape over h1 del phi over del u1 e2 cape over h2 del phi over del u2 plus e3 cape over h3 del phi over del u3 u1 u2 u3 आपर करव linear coordinates है ठीक है वक करें कि निल सांग कही है let phi is equal में u1 consider कर रहा हूँ तो क्या हो जाएगा यह del u1 is equal देखो तो del है वो अपने आप में एक vector quantity है gradient एक vector quantity है तो कई बार यहाँ पर vector लगा भी आसे पतार कई बार ऐसे भी आदाता है del u1 over del u2 e3 k over h3 del u1 over del u3 u1 over del u3 अब देखो u1, u2, u3 क्या है independent variable है ठीक है इस condition में यह value 0 यह value 0 क्यों u1 की value u2 और u3 के उपर dependent नहीं है और del u1 over del u1 की value क्या होती है 1 क्या होती है 1 ठीक हा भई अब देखो आगे जो del u1 है इसकी value क्या आगई इसकी value आगई e1 k power h1 इसकी value 1 अब बाकि सभी बच्चे होए 0 तो यहाँ से e1 k pg equal h1 del u1 यह important quantity ठीक है ऐसे आपना आगे और पुरूप करेंगी similarly e2 kp is equal h2 del u2 ऐसे आपने यह भी प्रूप पर सकते है e3 kp is equal h3 del u3 h3 del u3 e1 e2 e3 ठीक हाँ अब आप आगे देखो जैसे आपने करते हैं न जैसे i kp pros j kp क्या होता है k kp j kp pros kkp क्या होता है i kp k kp pros i kp क्या होता j kp same उसी method से इसको solve कर रहे हैं देखो नाउ e1 kp e2 kp pros e3 kp वो ही है j kp pros kkp क्या होगा i kp j kp pros kkp क्या होगा i kp इसको लिख रहा हूँ मैं e2 की जगे क्या रहा है h2 bale u2 cross h3 bale u3 तो यहाँ पर h2 h3 bale u2 cross bale u3 ठीक हो भई ऐसे ही e2 kp क्या लिए देगे हैं अपन j kp क्या होगा j kp kk pros i kp e3 kp cross e1 kp यह होगा तो क्या होगा यह e3 की value h3 bale u3 और यह h2 bale u2 bale u h1 bale u1 sorry h1 bale u1 तो यह h1 h3 h1 h3 और यह क्या बच रहा है bale u3 cross bale u1 ok now now e3 kp is equal क्या होगा यह e2 kp cross sorry e3 kp है ना तो e1 kp pros e2 kp j kp i kp kk i kp cross j kp kya होगा kk वैसे यह h1 bale u1 cross यहाँ पर h2 bale u2 तो क्या हो जाए गई यह h1 h2 h1 h2 bale u1 cross bale u2 ठीक है भाई लिखी इसको लिखो भाई लिखो यह क्यूशन काफी बार एक्जामें पुछा हुआ है यह क्यूशन काफी बार एक्जामें पूचा हुआ है कि आपको यह पुरूप करना है e1 kp की value यह होती है e2 kp की value यह होती है e3 kp की value यह होती है यह मैं लास्ट में आपको एक क्यूशन की रूपने अलग से और लिख दूँगा ठीक है यह equation 1 है इनको दे जता हूँ मैं पूर्य को एक साथ या फिर देखो एक बार चलो यह equation 2 पूर्य को एक साथ देए equation 2 इस दोग का उप्यूग एक में करना है और यूजिग और यूजिग equation 2 in equation 1 equation 2 in equation 1 देखे बाई del dot a vector is equal e1 की value h2 h3 del u2 cross del u3 plus और यह साथ में क्या है a1 तो इस a1 को मैं यहापड लग दू यह लो भई इस a1 को मैंने यहापड लग दिया ठीक है plus अब है a2 e2 की value क्या है वहाँ से h1 h3 और यह del u3 cross del u1 ठीक है plus plus a3 यह a3 और e3 की value h1 h2 del u1 cross del u2 ठीक बाई यह लिख दिया अब देखो आगे divergent sorry del अभी आपने इसको divergent नहीं कह सकते अभी नहीं कह सकते last में proof करने पे कह सकते हैं del dot a vector सब को लग लग कर दो इसको लग कर दो इसको लग कर दो सब से पहले मैं इसको लग कर रहा हूँ del dot a1 h2 h3 del u2 cross del u3 यह कर दिया plus इस del गो इसके साथ में del dot a2 h1 h3 del u3 cross del u1 इसको लग दिया plus जो लाश्ट रम बच रही है plus del dot इसको लग दो a3 h1 h2 del u1 cross del u2 ठीक है अब देखो आगे आगे देखिए भाई इसको देखिए इसके उपर कहीं पर भी vector quantity नहीं curl है cross product अमेसा क्या होती है vector quantity क्या होती है vector quantity यह आपर क्या पर vector नहीं है सब component form में है यह क्या है scalar quantity क्या है scalar quantity यह यह दखडा यह vector quantity है यह scalar quantity है तो मैं यह आपर यह करणगा इसको एक पर पकाश्च 5 मानुँँगा इसको कोई vector quantity मानुँगा ठीक है कैसे एक फुर्मुला है बेल डोट फाई जिसे मैं क्या मानूँ बी वेक्टर मानूँ एक बार बेल डोट फाई बी वेक्टर या पिर एक मिंट इसको सोल करने के लिए देखो इसको ललग करो डेल डोट ए वेक्टर इसको अलग मानूँ इसको अलग मानूँ दोनों को मानलू अलग तो A पिकार से टिफेंछल है इसको पिर इसको रख लो तो सरस्द पहले में क्या कर रहा हूँ इसको रख रहा हु पौंस्टेंछ ए वन ह2 ह3 इसको मैं अलए ओसका इसका दिफेंटिल क्या हो दाएगा, del dot, del u2 cross, del u3, ये रकलिया, plus, अब क्या करेंगे, इसको रखनो हट इज, और इसका दिफेंटिल, del a1, h2, h3, इसको रखनो हट इज, del u2 cross, del u3, इसको हट इज रकलिया, इससे फिर जो second term हो, वो क्या हो दाएगी, plus, या फिर इससे करेंगे, इसको, एक term को solve कर ले अपन, क्या हो ले एक term को, या पूरे को सास ले लो, कोई दिक्कत नहीं, अब इसको constant, a2, h1, h3, del, इसको constant, इसका दिफेंटिल, del u3 cross, del u1, plus, अब इसका दिफेंटिल करेंगे, del a2, h1, h3, ठीक है, इसको, del dot, del u3 cross, del u1, del u1, अब last term, plus, पहले इसको constant रखेंगे, इसको, इसको constant रखेंगे, या इसको, यह मेने उल्टा कर दिया, यहाँ पर नहीं होगा, यह नहीं होगा, del u3 cross, del u1, ऐसे आए गई है, डिफेंटिल इसका कर दिया, इसको constant रही है, चीक है, अब ऐसे last में, पहले a3, h1, h2 को constant रखेंगे, आब इसका डिफेंटिल क्यों देएगा, del dot, और यह, del u1 cross, del u2, अब इस पहले वाले का डिफेंटिल, del a3, h1, h2, और यहाँ पर, del u1 cross, del u2, del u1 cross, del u2, ठीक है भई, इसको रखेंटिल पर देता हूँ मैं, इसको देदिया equation, side 6, third equation रही है, equation 3, फोटा difficult हो गया, आगे देखो, अब मैं इसको solve कर रहा हूँ, इस वाल टरम को solve करूँगा मैं, देखो कैसे, since, एक formula चलता है, del a cross b, इसको लिखेंगे, b, del cross a, minus a vector, del cross b vector, यह formula याद रखना है, ठीक है, अब देखो इसको, यहने मैं यह बोल रहा हूँ, ऐसा होता हूँ, formula, भाई, a vector dot b cross c, यह formula, यह होता है, c, a cross b, minus b, a cross c, यह formula होता है, ठीक है, अब मैं लेख रहा हूँ आपड, therefore, जिसे मैं एक टरम लोई है, यह वाल टरम, यह वाल टरम लेलू, यह क्या होता हैगा, del dot, del u2 cross, del u3, ले लिया, अब क्या होता हैगा यह, यह वाला formula यह प्लाए करू, del u3 hd is, del cross del u2, फिर minus, यह यहाँ पर, del u2, और del cross del u3, यह आ गया, समाना इसको चितर है, अब, यह value क्या होती है, 0, क्या होती है यह value, 0, क्यों, क्योंकि del, और del cross phi, हमेशा क्या होता है, 0, del dot del cross phi, curl का divergence, curl का divergence हमेशा क्या होता है, 0, curl का divergence हमेशा क्या होता है, sorry, इसको ऐसे करना, del cross del phi हमेशा क्या होता, 0, ऐसे करना, sorry, Curl gradient Phi, 0. बाद में, क्षुछन में अपन सॉल करेंगे. Last में, एक भुक में आपके question भी है. ऐसा ही question है, उसको Solve ही करेंगे. Curl gradient Phi, ये into ये, Phi की दीए, यहाँ पर U2 है, यहाँ आपर U3 है, 0 हो गया. Curl gradient Phi क्या होता है? 0. ये quantity क्या हो गई? यह लिख लिख लिए साइड में, अब जब यह 0 हो गहे तो same to same, यह 0 है ना, तो यह भी 0 होगा और यह भी 0 होगा, 0 दाएगा, formula यह रख लिख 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 लिख, यह लिख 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 लिख, क्योंकि यह vector quantity है, क्या है यह vector quantity है, इस formula में apply किया तो यह value आ गई, अब यह आपर formula आपना गया, curl gradient 5, curl gradient 5, curl gradient 5 जो 0 होता है, इसका मदद यह पूरी quantity क्या हो गई, 0 हो गई, इस प्रकार जहां रखना है, इसी प्रकार, similarly, यह वाल ट्रम, देल dot, देल U3 cross, देल U1, A B 0, और देल dot, देल U1 cross, देल U2, A B 0, यह आगा equation 4, equation 4, समझो इसको यह बढ़ देखो चितरे, सबसे पहले क्या कि आपने, सबसे पहले पूरा formula लिखा, अच्छी तरह, उसके बाद में, यह formula एक vector field में formula होता है, उसका use किया, इसका use करने पर आपके पास यह formula बढ़ गया, ठीक है, अब आपके पास, यह term यह आपर apply कर देना, ठीक है, यह apply कर देखने के बादे के बाद ठीक है, इसका use किया, तो यह quantity sub 0, अब इस 4 का उपयोग 3 में कर देंगे, तो यह जो जुगाड आ रहा है, यह पूरा जुगाड के हो जाएगा, 0 हो जाएगा, तो यह last part रम बच जाएगी, तो लिख दू इसको, 4 का उपयोग 3 में करने पर, समीकरण 4 का उपयोग 3 में करने पर, समीकरण 4 का उपयोग समीकरण 3 में करने पर, देल डोट A vector is equal यह तीनो टरम 0, तो देल A1, H2, H3, देल U2 cross, देल U3, और यह क्या हो जाएगा, देल डोट A2, H1, H3, और देल U3 cross, देल U1, प्लस, देल डोट A3, H1, H2, और यह क्या हो जाएगा, देल U1 cross, देल U2, ठीक भई, अब आगे, equation 2 का यह आपर यूज करना है, समीकरण 2 का उपयोग करना भई, समीकरण 2 क्या थी, वो देखा एक बार, समीकरण 2 थी आपके पास में, जो E1 केप है वो था, H2, H3, डेल U2 cross, देल U3, यह था ना, और दो E2 केप था, वो था, H1, H3, डेल U3 cross, डेल U1, और E3 केप था, वो था, H1, H2, डेल U1 cross, डेल U2, यह वेल्यू थी, तो देख लो, सबसे पहले, यहाँ पर, डेल U2 cross, डेल U3 की वेल्यू, इसकी वेल्यू क्या हो जाएगी, E1 केप यह नीचे आजाएगा, इसके बाद में, इसकी वेल्यू, E2 केप यह डिवाइद में आएगा, इसकी वेल्यू, E3 केप यह डिवाइद में आएगा, क्या रुकरेंगे, समें इकरन दोका उप्यों करने पर, equation 2 थाए, और, using equation 2, del dot A vector is equal, del A1 H2 H3, खीक है, और यह वेल्यू क्या हो गई, E1 केप अवर H2 H3, plus, plus, next, del A2 H1 H3, A value E2 केप अवर H1 H3, plus, third term, del dot A3 H1 H2, और यह E3 केप अवर H1 H2, लिखु यहां तक, 2 अपजयो, और, दोकिते अवर H2, और वह Sबचाएखना केह, और, सबसांगे, सोचाब प्वयों केह, होगिज़ यह वेल्यू को, बहां गलुचपना, पिना श लिएे new, Italiaं, फोच्वाच्भंचना, One वे सबस् waख़ों केह सबस्यां टोंकर पना में 1 दोकτα ispiration, ठीक है भाई, आगे बढ़ देखो इसको, इतना कंडे के बाद में, अब क्या करेंगे देखो, इस एक ट्रम को सोल कर ले हैं पन, इस ट्रम को, तो देखो क्या होज़ा एक लिए ट्रम, देल, एवन, एच टू, एच टू, एच ट्री, ठीक है, इवन केप ओवर, एच टू, एच ट्री, क्या हैगी यह ट्रम देखो, इसको मैण लिख दिए, इस ट्रिश लाष्ट में, इसके ओपर कई पर वेक्टर नहीं है, इसका मतलब यह है, इसको अगया, इसको अगया, अगया location के बाहर डे, इसका मतलब यहै क्या है, इसका फॉर्मला क्या होता है इसका फॉर्मला होता है E1 के ओवर H1 डेल फाई ओवर डेल U1 फाई की दिखें A1, H2, H3 यहाँ पर A1, H2, H3 ठीक है ना प्लस ये 2 के ओवर H2 फिर फाई ये है डेल A1, H2, H3 ओवर डेल U2 प्लस E3 के ओवर H3 डेल फाई डेल फाई की जगे A1, H2, H3 अपोन डेल U3 और लास्ट में डोट क्या है E1 के ओवर H2, H3 ये काणी है बहाई इसकी क्या किया ये इसका फॉंक्सन है इसका फॉंक्सन का जो परवाणता होती है जो ग्रेडियंट हो क्या होता E1 के ओवर H1 डेल फाई ओवर डेल U1 E2 के ओवर H2 डेल फाई ओवर डेल U2 E3 के ओवर H3 डेल फाई ओवर अपोन डेल U3 और फाई की जगे A1, H2, H3 रख देना ठीका फोर्मुला जाएगा अब देखो E1 केप डोट E1 केप जैसे I केप डोट I केप की वेल्यू 1 होती है बाकि E2 केप E1 केप 0 E3 केप E1 केप 0 I केप डोट I केप की वेल्यू 1 बाकि I केप डोट J केप करो I. केप करो सब क्या होता? 0 यहाँ पर क्या बज़ जाएगा? यहाँ आपर यह बच जाएगा E1 केप पड़ा, देखो, 1 over H1, del over del U1, A1, H2, H3, ठीक है, dot E1 केप, dot E1 केप की वेल्यू, 1, 1 over H2, H3, 1 over H2, H3, समझ में आ रहा है, फिर क्या करेंगे, dot product है न, E2 केप, E1 केप की वेल्यू, यानि J केप, dot I केप की वेल्यू, 0, केप, dot I केप की वेल्यू, 0, तो यहाँ पर फर्स्ट आएगा, अब यह H2, H3, यह है, H1, यह तो टोटली क्या हो जाएगा, 1 over H1, H2, H3, 1 over H1, H2, H3, यहाँ पर del A1, H2, H3, डिवाइड में क्या है, del U1, del U1, यह क्या वेल्यू आगई, del A1, H2, H3, dot E1, K power, H2, H3 की वेल्यू आगई, और यह equation कौन सी है, I think यह equation पता नहीं है, equation चार है यह, यह समीकरण 4 और यह समीकरण 5, आगे ओर सोल करेंगे, इसको लिख एक बार, ठीक है बाई, आगे देखू, यह अपने सोल कर लिया, यह थी डायेट इसकी वेल्यू और यह समीकरण 5, इसकी वेल्यू भी रख देंगे, similarly, similarly, यहाँ यहाँ पर रख दूँ क्या, इसी प्रकार, similarly, similarly, यह जो वेल्यू है, डेल, A2, H1, H3, डोट, A2, K, ओवर, H1, H3, इसकी वेल्यू क्या हो जाएगी, बाहर तिन्नों है, 1, 1 over H1, H2, H3, वाँ पर U1 है, तो यहाँ पर डेल over डेल, U2 हो जाएगा, यहाँ आपर A1, वर के साथ में 1, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, A2, अब देखो, है तिन्नों ही, 1, 2, 3, तो यह आपर 2 आगया तो क्या बच जाएगा, 1 over 3 बच जाएगा, यह आगया, एसे ही, यह equation 6 है वाई, डेल, डेल, डोट, A3, H1, H2, जो लास्ट पर स्क्रम आई है वाली, डोट, E3, K, पोवर, H1, H2, इसकी वेलु क्या आएगी, बाहर दो तीन्नों है, 1 over H1, H2, H3, और यह क्या बनदा है, डेल, ओवर, डेल, 3 के साथ में, 3, और यह A3, तीन आगया, एक और दो बच भया, H1 H2, यह एक्वेशन 7, यहाँ तर लिखो, 5, 6, 7 को फोर में रखदो, आणसर आगया, 5, 6, 7 को रखदो, फोर में, on using equation 5, 6 and 7 in equation 4, in equation 4. देखो बज़, डेल डोट A vector is equal, देखो, यह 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 value, 5, 7 को जोड़ना है तो है, H1, H2, H3, तीनों में common आ रहा है, 1 over H1, H2, H3, तीनों में common, अब यह ट्रम क्या बतरी है, वो देखो, डेल over डेल U1, A1, H2, H3, second रोल में क्या बतरी है, डेल over डेल, U2, यह आपर, A2, H1, H3, last में डेल over डेल, U3, A3, H1, H2, A3, H1, H2, यह टरम बतरी है वाई, इसको लिखो, ठीक है, और जब अपने discuss किया, तो उस discussion में, तो डेल डोट A vector है, आप देखों कि आप चेक कर सकते हो, divergence का formula यह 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 था भाई, यह किसका formula था, divergence का formula था, किसका formula था, divergence का, तो divergence का formula क्या हो जएगा, यह हो जएगा 1 over H1, H2, H3, और यह formula हो गया, sorry divergence का formula हो गया नहीं यह, divergence of A vector, divergence of A vector हैं प्रूव, ठीक है भाई, यह हो गया divergence का formula, इसको अच्छे प्रकार्चे करना, most आईए, कार्पी टोट तब गुमाफिरा के question को दिया है, किका ना, अभी question देख लेते हैं एक बार वापस, एक्जामिक पुछा हुआ यह question, क्यूशन है, लाम्बिक वक्र रेखी निर्देशांकों के लिए, सिद्ध कीजिये की, और ओर्थोगोनल फ्रेम लिख लेतों में, और ओर्थोगोनल कर्व लीनियर, और ओर्थोगोनल कर्व लीनियर कोडिनेट्स, प्रूव देट, यह प्रूव करना है, क्या है, E1 केप इस इक्वल, H2, H3, डेल, U2, क्रोस, डेल, U3, यहां, H2, यहां, H1, H2, H3, स्केल गुनक है, क्या है, स्केल गुनक है, इसी प्रकार, E2 केप वे, E3 केप के लिए भी, सिद्ध कीजिए, similarly, प्रूव देट, similarly, प्रूव फोर, E2 केप और E3 केप, यहां, E2 केप की वेरिव क्या प्रूप करना है, H1, H3, डेल, U3, क्रोस, डेल, U1, यह H2 के लिए, E2 के लिए, प्रूव करना है, H1, H2, डेल, U1, क्रोस, डेल, U2, यह किसके लिए प्रूप करना है, E3 के लिए प्रूप करना है, यह प्रूप करना आपको, और यह कैसे प्रूप करना वो मैंने आपको बता दिया, मैंने रफ आइडिया आपको आपको आपस दे रहा हूँ, इसका जो solution वो कैसे हो जाएगा, आप लोग जानते हो कि 5 क्या होता है, E1 के पोवर H1, डेल 5 ओवर डेल U1, प्लस E2 के पोवर H2, डेल 5 ओवर डेल U2, प्लस E3 के पोवर H3, डेल 5 ओवर डेल U3, तो क्या मानना है, लेट 5 इसका प्रूप क्या consider कर लिया, U1 तो डेल U1 की वेल्यू क्या होता हैगी, E1 के पोवर H1, डेल U1 आवर डेल U1, E2 के पोवर H2, डेल U2, E3 के पोवर H3, डेल U1 आवर डेल U3, U1, U2, U3 क्या है, इन्डेपेंडेंट वेडियेबल, तो 0 हो गया, यह 1 हो गया, क्या हो गया 1 तो डेल U1 की वेल्यू क्या हो देगी E1 केप और H1 तो यहां से E1 केप की वेल्यू H1 डेल U1 यहां मैंने वापस बता दिया भाई यह से बता चुका हूँ ठीक है ना? Similarly Similarly E2 केप की वेल्यू H2 डेल U2 और E3 केप की वेल्यू H3 डेल U3 यह कर लिया अब देखो भाई E1 केप की वेल्यू क्या ही है? H1 डेल U1 अब E1 केप को क्या लिए दिंगे अपन? E2 केप क्रोस E3 केप E2 केप की वेल्यू H2 डेल U2 और यह H3 डेल U3 H2 को सार लिख दिया और यह डेल U2 क्रोस डेल U3 लिख दिया ऐसे ही E2 केप की वेल्यू क्या हो देगी भाई? E3 केप क्रोस E1 केप तो यह H3 H1 बाराद आएगा तो यह डेल U3 क्रोस डेल U1 हो देएगा ऐसे ही लाश्ण बचेगा E3 केप यह आएगा E1 केप क्रोस E2 केप यानि I केप क्रोस J केप की वेल्यू के के तो यह H1 H2 देल U1 क्रोस देल U2 यह मैंने बता दिया यह मैंने प्रूब भी कर दिया तो यह topic over है भई same process से आपका curl क्या होता है soul, इस method को आप अच्छी प्रकार से पढ़ लीजिए alternate method of curl है वो अपनिया क्या हो जाएगा soul हो जाएगा बहुत easy way में ठीक भई मिलते है next lecture में, okay, bye